Dr. Karamveer singh, Associate Professor, Government Arts College, Alwar. Online कक्षा में आज हम भारतीय शासन व्यवस्था बीए पार्ट सेकंड का सेकंड पेपर पढ़ेंगे, जिसमें आज का टॉपिक है भारत में राष्ट्रवाद का उदय, rise of nationalism in India. प्रिय विद्यार्थियों, सन अठारह सौ सत्तावन में एक चिंगारी सुलगी थी जो उस समय तो वो पूर्णता को प्राप्त नहीं हो सकी, पर वह बुझी भी नहीं थी। अंग्रेजी शासन के द्वारा जो दमन किया जा रहा था, वो दमन राख के नीचे धीरे-धीरे सुलगता रहा और समुचित अवसर पाकर वो फिर भड़क उठी। अंततः उसने एक ऐसी तीव्र ज्वाला का रूप ले लिया जो 1947 में स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद ही शांत हुई। कोई भी आंदोलन किसी एक घटना का परिणाम नहीं होता। असंतोष और अपमान जब लंबे समय तक उपेक्षित रहता है तथा उसकी ओर ध्यान नहीं दिया जाता है तो विद्रोह की पृष्ठभूमि तैयार हो जाती है। भारतीय राष्ट्रवाद के उदय व स्वतंत्रता संग्राम के प्रारंभ होने के लिए कई कारण और परिस्थितियाँ उस समय उत्तरदायी थी। इंग्लैंड की जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी वो भारत की समृद्धि और संपन्नता से प्रभावित होकर यहाँ एक प्रकार से व्यापार करने आई और 31 दिसंबर 1600 को रानी एलिजाबेथ ने अंग्रेज व्यापारियों को भारत के साथ व्यापार करने का अधिकार दिया। इसने पहले तो आर्थिक क्षेत्र पर कब्जा किया तथा बाद में राजनीतिक क्षेत्र में भी आजमाइश प्रारंभ की। उसे अपने इस प्रयास में सफलता भी मिल गई और 1850 तक देश के बड़े भाग पर कंपनी का शासन स्थापित हो गया। कौन सी कंपनी का? ईस्ट इंडिया कंपनी का। कंपनी शासन भारतीय के प्रति कठोर और दुर्भाग्यपूर्ण था। फलस्वरूप उसका विरोध प्रारंभ हो गया। अंततः कंपनी शासन का अंत हुआ।
और तथा अठारह में 1858 में ब्रिटिश सम्राट के हाथों में भारत का शासन आ गया। तो आप स्पष्ट रूप से समझ गए होंगे कि कंपनी शासन का तो अंत हो गया, लेकिन अठारह में ब्रिटिश सम्राट के हाथों में भारत का शासन आ गया। उम्मीद तो ये थी कि संसदीय प्रजातंत्र की जन्मस्थली इंग्लैंड तथा सम्राट के शासन में भारत के निवासियों को कुछ राहत मिलेगी तथा वे मानवोचित जीवन जी सकेंगे, लेकिन यह आशा कालांतर में धीरे-धीरे दिवास्वप्न साबित हुई। अंग्रेजी शासन भारतीयों के हित में नहीं था, अपितु ब्रिटिश साम्राज्य के पलवन, पोषण तथा विस्तार के उद्देश्य से स्थापित किया गया था, जिसमें भारतीय जनता की भावनाओं, सुख दुख की ओर ध्यान देने के लिए गुंजाइश नहीं थी। ऐसे में असंतोष होना स्वाभाविक था। भारत में राष्ट्रवाद के उदय, राष्ट्रीय आंदोलन के प्रारंभ होने तथा उसे गति पकड़ने के कई कारण थे। तो प्रिय विद्यार्थी, आपको मैं बताऊँ, ये एक प्रकार से भारत में राष्ट्रवाद के उदय की एक पृष्ठभूमि थी। भारत में राष्ट्रवाद के उदय का कोई एक कारण नहीं था, ऐसे विभिन्न कारण थे कि भारत में राष्ट्रवाद का उदय हुआ, जो मैं आपको बताऊँ निम्न है। जैसे नंबर वन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पृष्ठभूमि, बैकग्राउंड ऑफ 1857, ठीक है ना। क्या थी उसकी बैकग्राउंड पृष्ठभूमि? यद्यपि अठारह सौ सत्तावन के सिपाही विद्रोह तथा संघर्ष को जहाँ भारतीय इतिहासकार प्रथम स्वतंत्र संघर्ष की संज्ञा से विभूषित करते हैं, वहीं अंग्रेज इतिहासकार इसे सैनिक विद्रोह मानते हैं। अठारह सौ सत्तावन में गाय व सुअर की चर्बी वाले कारतूस को मुँह से खोलने के लिए एक सिपाही जिसका नाम था मंगल पांडे के इनकार ने विद्रोह को जन्म दिया और वो मंगल पांडे अन्य सिपाहियों को भी कारतूस के प्रयोग न करने की सलाह दी। तो मंगल पांडे को 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तर ईस्वी को फांसी दे दी गई, लेकिन विद्रोह की आग सुलग चुकी थी। मेरठ के सिपाही दिल्ली पहुँच गए थे तथा लाल किले पर अपना अधिकार घोषित कर दिया। कानपुर के नाना साहब पेंशन वंचित हो जाने से अंग्रेजों से युद्ध के लिए प्रेरित हो गए।
झांसी की रानी लक्ष्मीबाई गोद लेने के अधिकार से वंचित कर दिए जाने के कारण क्षुब्ध थी, अतः उन्होंने भी अंग्रेज़ों का विरोध करने का फैसला कर लिया। मध्य भारत में तात्या टोपे ने व जगदीशपुर के कुंवर अमर सिंह ने संघर्ष का झंडा और ऊँचा उठा दिया। स्वतंत्रता समाप्ति के इस प्रथम प्रयास को सफलता तो नहीं मिली, आंदोलन को निर्दयपूर्वक कुचल दिया गया, पर संघर्षकारियों का बलिदान व्यर्थ नहीं गया। प्रिय विद्यार्थियों, कंपनी शासन का अंत तथा ब्रिटिश ताज व संसद का शासन शुरू हुआ। नवंबर अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में भारत में कंपनी शासन का अंत हुआ तथा ब्रिटिश सम्राट द्वारा भारत का शासन अपने हाथों में ले लिया गया। भारत के हिंदू व मुसलमान एक दूसरे के नज़दीक आ गए। बहादुर शाह तमाम हिंदुस्तान को आज़ाद देखना चाहते थे और उसके लिए सत्ता को छोड़ने के लिए तैयार थे। अंग्रेज़ों की कठोर दमनकारी नीति ने भारतीयों के मन में एक घृणा का भाव पैदा कर दिया। जो अंग्रेजी शासन को उदार समझते थे, उनके मन में भी शंका के भाव उत्पन्न हो गए। आगे आने वाले समय में रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहब, तात्या टोपे, कुंवर अमर सिंह के चरित्र प्रेरणा के स्रोत बन गए। रानी लक्ष्मीबाई को हराने वाले जनरल हुरोज ने कहा था, यहाँ वह औरत सोई हुई है जो विद्रोहियों में एकमात्र मर्द है। श्री वृंदावन लाल वर्मा इसे जनक्रांति मानते हैं तथा अन्य विद्वान, जैसे मैं आपको बताऊँ बी डी सावरकर, इसे स्वतंत्रता प्राप्ति का महान आंदोलन मानते हैं। और कुछ इतिहासकार अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को विदेशी शक्ति को चुनौती देने का विभिन्न वर्गों का संयुक्त प्रयास मानते हैं। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के युद्ध ने भावी राष्ट्रीय आंदोलन के लिए ऐसी एक उपजाऊ भूमि तैयार कर दी जिस पर राष्ट्रीय आंदोलन का पौधा तेजी से एक प्रकार से विशाल वृक्ष के रूप में परिवर्तित हुआ। इस प्रकार राष्ट्रीय आंदोलन की स्पष्ट पृष्ठभूमि तैयार होने लग गई। ये एक प्रथम कारण था जो आप बिल्कुल समझ गए होंगे कि धीरे-धीरे राष्ट्रीय आंदोलन की स्पष्ट पृष्ठभूमि तैयार होने लग गई। दूसरा कारण ये कह सकते हैं अपन, धार्मिक तथा सामाजिक सुधार आंदोलन। 19वीं सदी में भारत के विभिन्न हिस्सों में धार्मिक सामाजिक सुधार आंदोलन प्रारंभ हुए, जिन्होंने जन सामान्य की चेतना जागृत करके अपनी वर्तमान परिस्थिति पर चिंतन मनन करने के लिए प्रेरित किया।
उन्हें अपनी परतंत्र अवस्था के कारणों पर सोचने के लिए विवश किया। यह चिंतन तथा मनन राष्ट्रीयता की भावना के उदय में महत्वपूर्ण साधन सिद्ध हुआ। बंगाल में राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज के माध्यम से सामाजिक कुरीतियों पर प्रहार किया गया। गुरुदेव टैगोर उन्हें भारतीय सांस्कृतिक पुनर्जागरण के जनक तथा भारतीय राष्ट्रीयता के अग्रदूत मानते थे। अगस्त 1828 में राजा राम मोहन राय द्वारा स्थापित ब्रह्म समाज ने सती प्रथा, बाल विवाह, धार्मिक अंधविश्वास तथा जाति संबंधी कुरीतियों के विरुद्ध आवाज उठाई। इन्हीं प्रयासों के फलस्वरूप सती प्रथा को गैरकानूनी घोषित किया गया। राजा राम मोहन राय भारतीयों को छोटे छोटे दृष्टिकोण से ऊपर उठकर व्यापक स्तर पर एक सूत्र में पिरोना चाहते थे तथा उनमें राष्ट्रीयता की भावना भरना चाहते थे। राजा राम मोहन राय के बाद रविंद्रनाथ ठाकुर तथा केशव चंद्र सेन ने ब्रह्म समाज के दायित्वों को अपने हाथों में ले लिया। यद्यपि धीरे धीरे ब्रह्म समझा, ब्रह्म समाज कमजोर हो गया, लेकिन राष्ट्रीय जागरण में ब्रह्म समाज की भूमिका महत्वपूर्ण रही। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की अठारह सत्तावन में। उन्होंने वेदों में ज्ञान के अथाह भंडार की ओर लोगों का ध्यान आकृष्ट किया। धार्मिक कर्मकांड का कट्टर विरोध करते हुए अंधविश्वासों के विरुद्ध आवाज बुलंद की। महिला शिक्षा के क्षेत्र में आर्य समाज का योगदान अत्यंत महत्वपूर्ण था। उन्होंने भारतीयों के शव को जागृत किया, यानी कि स्वयं के अपने को जागृत किया तथा स्वाभिमान की रक्षा हेतु प्रोत्साहित प्रोत्साहित किया। उन्होंने हिंदी को संपर्क भाषा बनाने के पक्ष में अभिमत व्यक्त किया। दयानंद सरस्वती द्वारा रचित ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश को समग्र क्रांति का अग्रदूत मानते हुए विद्वानों तथा विचारकों ने इसे राष्ट्रीय जागरण की दिशा में महत्वपूर्ण योगदान माना। सत्यार्थ प्रकाश में उन्होंने कहा कि विदेशी राज्य से चाहे वह कितना ही अच्छा हो, स्वदेशी राज्य चाहे उसमें कितनी ही बुराइयाँ हो, अच्छा होता है। रामकृष्ण रामकृष्ण परमहंस तथा स्वामी विवेकानंद ने भी इसी प्रकार से, एक प्रकार से देश की संस्कृति की श्रेष्ठता को लोगों को सामने रखा और विवेकानंद ने अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में शिकागो में हुए विश्व सर्व धर्म सम्मेलन में भारतीय संस्कृति का उज्जवल पक्ष दुनिया के सामने रखते हुए भारत का मस्तक ऊँचा कर दिया। उनके भाषण के पश्चात न्यूयॉर्क हेराल्ड ने लिखा कि विवेकानंद महान व्यक्ति हैं। उनके भाषण को सुनने के बाद यह अनुभव हुआ कि उन जैन, उन जैसे विद्वान के देश में ईसाई पादरियों को भेजना बड़ी मूर्खता है। विवेकानंद के ओजस्वी भाषण के कारण जगह जगह पर लोगों, लोग उनके शिष्य बने। भारतीयों को गौरवशाली अतीत का स्मरण कराते हुए उन्होंने नैतिक गुणों को विकसित करने पर बल दिया। महिलाओं के प्रति सम्मान भाव उनके विचारों की विशिष्टता थी। मातृभूमि की स्वतंत्रता के लिए उन्होंने भारतीय युवा वर्ग को प्रेरित किया। विवेकानंद ने कहा था कि भारत की मिट्टी मेरा सर्वोच्च स्वर्ग है, भारत के कल्याण में ही मेरा कल्याण है। अठारह में मद्रास में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना हुई। आयरिश महिला एनी बेसेंट ने सोसाइटी को वास्तविक महत्व प्रदान करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने भारतीय राष्ट्रवाद, संस्कृति तथा हिंदू धर्म के उज्जवल पक्ष पर अपने विचार अभिव्यक्त किए। तो ये सुधार आंदोलन विचारों के परिष्कार करने में सहायक हुए। अज्ञान तथा अंधविश्वास की एक प्रकार से धुंध हटी। श्री ए आर देसाई का मानना है कि आंदोलन धर्म सुधार तक सीमित नहीं थे, इनका चरम लक्ष्य तो राष्ट्रवाद था। देश के विभिन्न भागों में प्रारंभ हुए इन आंदोलनों ने देश को एक सूत्र में बांधकर व्यापक जागृति की भावना उत्पन्न की, जो अंततः राष्ट्रवाद तथा राष्ट्रीय आंदोलन के रूप में अभिव्यक्त हुई। प्रार्थना समाज, दक्षिण शिक्षा समाज तथा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी जैसी संस्थाओं ने भारतीय भारतीय तथा राष्ट्रवाद की भावना में प्राण फूंक दिए। तीसरा, आप ये कह सकते हैं कि मुस्लिम सुधारवाद आंदोलन, मुस्लिम सुधारवादी आंदोलन, बारहवीं आंदोलन, बहावी आंदोलन तथा अलीगढ़ आंदोलन के माध्यम से मुस्लिम धार्मिक दकियानुसी परंपराओं तथा रीति रिवाजों का विरोध तथा अंग्रेजी शिक्षा के प्रति झुकाव का वातावरण उत्पन्न किया गया। सर सैयद अहमद खान ने मुस्लिम यूनिवर्सिटी के लिए मार्ग प्रशस्त किया। यद्यपि धीरे धीरे उनका दृष्टिकोण सांप्रदायिक स्वरूप का ग्रहण करता गया। अहमदिया अहमदिया आंदोलन ने विभिन्न संप्रदायों के बीच सद्भाव का वातावरण बनाया। इन विभिन्न आंदोलनों ने मुस्लिम जनता में जागरण तथा चेतना लाने की दिशा में विशेष भूमिका अदा की। सर मोहम्मद इकबाल ने राष्ट्र प्रेम से ओत-प्रोत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा जैसी रचना दी। यद्यपि बाद में उन्होंने अपना दृष्टिकोण परिवर्तन कर लिया, पर इन प्रयासों ने भाईचारे का वातावरण उत्पन्न किया। नेक्स्ट, राजनीतिक एकता। आप सभी जानते हैं कि भारत भौगोलिक दृष्टि तो एक देश था, पर विभिन्न ब्रिटिश शासन के पूर्व समाज में राजनीतिक एकता का प्रभाव था। संपूर्ण देश छोटे-छोटे राज्यों व रियासतों में बटा हुआ था, जिसकी अपनी विशिष्ट साधन शासन पद्धति थी। अंग्रेजी।
अंग्रेजों ने इस विभाजित मानसिकता का लाभ उठाते हुए एक एक करके सभी राज्यों व रियासतों पर कब्जा कर लिया तथा संपूर्ण देश को ब्रिटिश शासन के अधीन कर लिया। संपूर्ण देश के लिए एक प्रशासनिक व्यवस्था प्रारंभ हुई। अंग्रेजों ने शासन प्रणाली, शासन तथा प्रशासन की सुविधा के लिए अखिल भारतीय सेवाएं प्रारंभ की। रेल, सड़क तथा डाक व्यवस्थाओं के माध्यम से देश एक सूत्र में बांधा। यद्यपि ये सब अंग्रेजों ने अपने शासन को सुचारू रूप से चलाने के लिए तथा ब्रिटिश शासन की जड़ों को मजबूत करने के लिए किया था, लेकिन परिणाम यह हुआ कि इन्हीं व्यवस्थाओं ने अंततः ब्रिटिश शासन की जड़ें हिला दी। राजनीतिक एकता ने भारतीय के लिए सहूलियत व सुविधा का वातावरण बनाया। देश का प्रत्येक भाग एक ही कष्ट से दुखी था, वह था विदेशी शासन। फलतः सबने मिलकर उस विदेशी शासन को जड़ से उखाड़ फेंकने का प्रण कर लिया। एक अद्भुत राष्ट्रीय भावना विकसित हुई। प्रोफेसर मून ने कहा है कि ब्रिटिश साम्राज्यवाद ने कई अनेकताओं के बावजूद भारत को एक तीसरे दल के अधीन राजनीतिक एकता प्रदान की। पंडित नेहरू के अनुसार इस समान दासता की एकता ने समान राष्ट्रीयता की एकता को जन्म दिया। शासन विचारों, समान दुख की भागीदारी ने एकजुटता, राष्ट्रीयता तथा स्वतंत्रता प्राप्त भावना को बल दिया। नेक्स्ट, आवागमन तथा संचार माध्यमों की भूमिका, पश्चिमी शिक्षा तथा साहित्य का प्रभाव, ऐतिहासिक अनुसंधान तथा भारतीय साहित्य की प्रशंसा, भारतीय समाचार पत्रों तथा साहित्य की भूमिका, विदेशी आंदोलनों का प्रभाव, भारतीयों का विदेशी गमन, आर्थिक शोषण, मध्य वर्ग का उदय, अंग्रेजी शासन द्वारा दिए गए दमनकारी कदम, इल्बर्ट विधेयक, ये इन सभी कारण, ये सभी कारण थे जिनके कारण से भारत में राष्ट्रवाद का उदय हुआ।